अब जोस्तों स्वागत है आपका आपके अपनी यूट्व चैनल अजबन उखा में फ्रैंट्स आज हम बात करेंगे क्रासुला के प्रफगेशन की हम क्रासुला को उसकी पत्य उसे कैसे जादा से जादा उगाएं और इसका हम 100% रिजल्ट देखेंगे फ्रैंट्स जैसे की कहा जाता है क्रासुला एक धन वर्षा वाला पौधा है धन को आकशित करने वाला पौधा है तो फ्रैंट्स इसलिए से लोग लगाते हैं घर में धन की ब्रद्धी के लिए पर मेरा मनना यह है कि हर पौधी की अपनी पॉजिटिव एनरजी होती है जो प कि मन को भाई वो पौधा अच्छा है तो फ्रैंट्स फिर भी आपको यह ट्राय करना चाहिए अपने घर में से लगाना चाहिए आप यदि इसी लगाया होगा या आपने इसका कभी प्राइस पिछा होगा तो आप देख पा रहे होंगे कि यह काफी कॉस्त लिए आता है आ तो फ्रैंट्स हम इसे एक बार तुले आते हैं पर यदि इसकी देख बाल अच्छे से नहीं होती है तो यह प्लांट हमारे पास जादा समय तक नहीं चल पाता है तो क्या करें जिससे कि इससे हम बहुत जादा पौधे बनाने तो उसी की आज सीक्रेट टिप्स आपके साथ 100% रजाइब के साथ मैं आपके पास लेके आई हूं तो चलिए शुरू करते हैं इसकी क्यार टिफ मैंने पहले ही अपने चैनल पे शेयर की हुई है आप मेरे चैनल पे जाके से देख सकते हैं तो आज हम इसके प्रपागेशन के बात करेंगे सबसे पहले आप क्रिसुला का पादर लेजिए और जो पतियां डेमिंज हो मैं कोशिश करती है कि जो नीची इसकी पतियां होती है उसको लीटी हो आप इसमें देख सकते हैं जिसे कि इसमें चोटे-चोटे प्लांट ये खुद पर खुद मुंटिप्लाइब होता है आप उस तरीके से से इसमें बन रहा है कि इसमें चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-चोटे-च इस तरीक से यह देखें, मैं यह निकाल लिया, तो मैं इसे निकालेगे, हम निकाल के करना क्या है, मैं अभी से एक साइड रख देती हूँ, इसके लिए हम सैंग त्यार करेंगे, जिसे कि इसको प्रफोगेशन किया रहा सकते है, तो यह मैंने खाली कंटेनल लिया हुआ है, जो मेरे पास पड़ा हुआ था है, मैंने इसमें किस तरीकी का मिक्षर बनाया हुआ है, मैंने इसमें स्वाइल लिया हुए है, कंपोस्ट लिया हुआ है, और सैंड लिया हुए है, मतलब मैंने जो नॉर्मल गार्डन स्वाइल होती है, वो लिया हुआ है, कंपोस्ट और सै को बराबर मातरा में मिला लीजिए उससे भी आपको बढ़िया रजर्ट देखने को मिला तो हमने इस तरीके से उसे बना गया है और अब हम इस तरीके से इकवल सर्फीज करके इसे रख देंगे और थोड़ा से दवा देंगे हलका सप्रीज करना आपको तकि इसका जो नीचे वाला एरिया हो वो मिट्टी के करेक्शन में हो यह देखे हैं आपको इसको गाढ़ना नहीं है अंदर इसको लगाना नहीं बस हमें इसी तरीके से लगा करें और इसके बाद हम इसे रैप करके रखेंगे हैं आप किसी भी पॉलिधिंus से रैप करके मेरत सकत shitty यहां पर इसे रर्च करके रखेंगे अब हम इसा दारिफ सन्लाइं ंे नहीं रखना है हम इते ऐसी जगे रखेंगे जहां पर लाइट आय पर इस पर टारिक्ट ना पड़े मतलब मैं अपने गार्डन में इसे छाओं में रखूंगी जैसे में इसके नीचे रखतेंगे हमारे जो दूसरे गमने हो उसके नीचे तो हम इसे रखते हैं और फिर इसके बाद आपको ड दो से तीन पौधे यहां पर देखने को मिलेंगे चुकि मैंने आप से कहा है कि मैं आपको 100% रिजर्ट दिखाऊंगी तो चलिए यह देखे फ्रेंट्स में पहले इसी नॉर्मल एक गमले में चुकि मैं अलग से ऐसा कुछ कंटेनर वर्गे रियूस नहीं करते हूं बस ऐस के-इस भाल की जहाँ हुए थी ची जाए इस थे नियुकि पर धिकर तो यहां पर मैंने लगाई हुए है इसकी काइस्थ के कि प्रशिigator की यह देखे यह क्राशूल आप की आप देख सकते है मैं इसे निकाल के यह को ठाол करता डाना चाहांगी और नि करका वन आप बीम अ है इससे नाराम से निकानूंगे तरके मेरे पौदे खराब नहों और आपको इसका रिजल्टे ना दिखा सको यह देखिए जिया बिल्कुल सही हुन है इसमें तीन पौदे मुझे देखने को मिलें इसमें रूपस बहुत बढ़िया आई है यह देखिए आप रूपस देख स इसे तीन पौदे बनाने हैं जो काफी कॉस्ली आता है और यदि आप इसे खुद रिसेट कर सके तो हुआ ना यह थैनवर्शा वाला पौदा है तो आपको इसे जरूर प्रपागेट करके देखना चाहिए इसमें बहुत कम महनत लगती है आपने देखा बस कुछ भी नहीं करना है आपको इसे नॉर्मल जो मैंने आपको सॉयल मिक्शर बताया है आप उसमें डाली है और आप बहुत जल्दी इतने प्यारे प्लांट देख सकते हैं और फ्रेंट्स इसे उगाने में इतनी खुशी होती ना क्योंकि जब हम खुद हाथ से कुई चीज उगाते है तो कि बात ही कुछ और होती है तो यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हूँ तो प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा लाइक कीजिए और कमेंट करके बताहिए कि आपको यह इंफॉर्मिशन कैसे लगी शेर कीजिएगा दोस्तों के सांथ थैंक्यू फॉर करते हैं कीजिएन ।